चलिए स्टूडेंट हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है, प्रश्न संख्या छः से दस के मान ज्ञात कीजिए। तो जो हमारी प्रश्न संख्या छः से दस है हमें उसका मान निकालना है। तो चलिए स्टूडेंट्स हम लोग प्रश्न संख्या छः पर चलते हैं और देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होगा। तो देखिए देखिए छठे नंबर में क्या दिया गया है, साइन सात सौ पैंसठ डिग्री। तो लिखिए साइन सात सौ पैंसठ डिग्री। तो स्टूडेंट इसको आप लोग सबसे पहले काम ये जो डिग्री में दिया गया है सात सौ पैंसठ डिग्री, इसको आप 360 डिग्री से भाग दीजिए। चलिए इसको करने का प्रोसेस आप लोग समझ लीजिए। इसको आप 360 डिग्री से भाग दीजिए। लिखिए सात सौ पैंसठ डिग्री को 360 से भाग देंगे, ठीक है। तो कितनी बार जाएगा, छत्तीस दूनी बहत्तर होता है, 360 दूनी कितना हो जाएगा, 720 डिग्री। तो सॉल्व करिए, पाँच यहाँ पर आ गया, छः में से दो घटाओगे चार, सात में से सात गया कुछ नहीं, ठीक है। तो सात सौ पैंसठ को आप लिख के आ सकते हो। यहाँ पर ध्यान से देखिए, दो गुणे में तीन सौ साठ, जैसे आपको पता है ना, ये जो हमारा भाज्य होता है बराबर होता है, भाज्य इज इक्वल टू होता है भाजक गुणे में भागफल प्लस में शेषफल, ठीक है। अब ये जो सात सौ पैंसठ है डिग्री, इसके स्थान पर आप क्या लिख सकते हो, भाजक कितना है 360 गुणे में दो प्लस पैंतालीस, और आप कुछ इस तरीके से लिख सकते हो कि नहीं, इसके स्थान पर आप यही लिख दीजिए। लिखिए, देखिए क्या होगा, टू इंटू में थ्री सिक्सटी डिग्री प्लस में फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है स्टूडेंट। और अब आप बात ध्यान से देखिए, तुम्हारा 360 डिग्री होता है वो बराबर होता है किसके, टू पाई के, ठीक है। तो यहाँ पर दो लिखिए, 360 के स्थान पर दो पाई प्लस में 45 डिग्री। हम आपको कॉन्सेप्ट सिखाना चाह रहे हैं, आप लोग अगर इस बात को समझ जाएंगे तो चीजें आप लोगों के लिए आसान हो जाएंगी। अब देखिए, अब ये हमारा किस तरीके का है आप लोग समझिए। जैसे अगर हमारे पास साइन साइन एन गुणे में टू पाई, ठीक है, प्लस थीटा है, समझ गए, साइन एन गुणे में टू पाई या फिर आप कह सकते हो two pi n two n pi, ठीक है, प्लस थीटा है। तो इस केस में क्या होता है, हमारे पास जो रिजल्ट आएगा वो हमें साइन थीटा मिलता है, समझ गए। ये आपको कुछ इस रूप में भी मिल सकता है। देखिए साइन Two n pi plus theta बराबर किसके होता है? साइन थीटा के। जो बात यहाँ लिखी गई वही बात यहाँ पर भी लिखी गई। अब देखिए एन का मान यहाँ पर दो है, एन का मान हमारा पूर्णांक होना चाहिए, तो एन का मान देखिए क्या है, दो है। टू पाई प्लस थीटा तो बराबर किसके हो जाएगा? साइन पैंतालीस डिग्री के। और साइन पैंतालीस डिग्री का मान क्या होता है? One upon under root two. और स्टूडेंट यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। अब ए है क्या, साइन सात सौ पैंसठ डिग्री, साइन सात सौ पैंसठ डिग्री साइन पैंतालीस डिग्री के बराबर होता है। ठीक है, तो ऐसे आप लोग निकाल सकते हैं। चलिए अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं हमारे अगले नंबर का सोल्यूशन क्या होगा। सातवें नंबर पर चलिए चलते हैं। अब स्टूडेंट्स आप लोग सातवें नंबर को ध्यान से देखें, हमें क्या दिया गया है। हमें दिया गया है कोसेक माइनस चौदह सौ दस डिग्री। ठीक है, अब आप लोग फॉर्मूला समझ लीजिए, जैसे हमारा जो साइन माइनस थीटा होता है वो बराबर होता है माइनस साइन थीटा के। हमारा जो कॉस माइनस थीटा है वो कॉस थीटा के बराबर होता है, और जो हमारा टेन माइनस थीटा है वो माइनस टेन थीटा के बराबर होता है। Cot minus theta minus cot theta के बराबर होता है। और अगर हम सेक माइनस थीटा की बात करें तो सेक माइनस थीटा हमारा सेक थीटा के बराबर होता है। कोसेक माइनस थीटा हमारा माइनस कोसेक थीटा के बराबर होता है। कॉस और सेक को छोड़ करके बाकी सारे ऋणात्मक होते हैं, ये बात आपको पता होनी चाहिए। अब देखिए इसे हम क्या लिखेंगे, कोसेक माइनस थीटा, भाई चौदह सौ दस डिग्री को आप थीटा मान लीजिए, क्या बनेगा कोसेक माइनस थीटा, और कोसेक माइनस थीटा किसके बराबर होता है, माइनस कोसेक थीटा के। तो लिखिए माइनस कोसेक थीटा का स्थान पर क्या है, चौदह सौ दस डिग्री। ठीक है, अब देखिए चौदह सौ दस डिग्री, इसको क्या करोगे, तीन सौ साठ से आप भाग दीजिए, जैसा कि अभी आपने किया था, तो भाग दीजिए आप। चौदह सौ दस डिग्री को आप भाग दीजिए किससे, तीन सौ साठ से। तो स्टूडेंट छत्तीस दूनी बहत्तर, छत्तीस तिया एक सौ आठ, ठीक है। और अभी एक बार और चार बार लेकर के जाइए, देखिए चार बार ले जाने पर क्या हो रहा है, चार शून्य शून्य, चार छंग चौबीस के चार हासिल दो, ठीक है, चार चौक सोलह हासिल दो, अट्ठारह के आठ हासिल एक, और चार एक के चार, भाग दीजिए स्टूडेंट फिर से, चार शून्य शून्य, देखिए छत्तीस गुणे तीन सौ साठ गुणे चार करना है तो चार शून्य शून्य, चार छः चौबीस के चार हासिल दो, चार तीन बारह दो चौदह। अब देखिए स्टूडेंट, हमें कुछ इस तरीके से भाग देना है कि या तो प्लस में, जैसे 360 से इसमें भाग देना है, या तो प्लस में पहुंचे, इसके करीब हमें पहुंचना है। अगर आप समझिए इसके करीब हमें पहुंचना है 1410 डिग्री के, चाहे नेगेटिव हो या फिर पॉजिटिव हो, ठीक है। अगर हम तीन बार लेकर के जाते देखिए क्या होता, जैसे 1410 360 से इसको काटते, छत्तीस तिया एक सौ आठ, ठीक है, यानी कि एक हज़ार अस्सी आपको मिलता, तो जीरो आ जाता, ग्यारह में से आठ घटाया तीन, और यहाँ पर हमारे पास क्या आ जाता तीन सौ तीस। इसको मैं फिर लिखना पड़ता क्या, तीन सौ तीस शेष बचता ना, तो आप इसे क्या लिख सकते थे, देखिए जैसे अभी हमने जो फॉर्मूला सीखा था, चलिए कुछ ये इस तरीके से बताते हैं, एक बार आपको इस तरीके से बताते हैं, ठीक है। तो लिखिए, देखिए इसको आप क्या लिख सकते थे, कॉसेक तीन गुणे में तीन सौ साठ प्लस क्या लिखोगे, शेषफल तीन सौ तीस डिग्री, ठीक है, कॉसेक टू, कोसेक एन गुणे में टू पाई, समझ गए ना, two n pi plus theta किसके बराबर होगा, कोसेक थीटा के, कोसेक थीटा, और थीटा के स्थान पर क्या है, 330 डिग्री है। अब आपको फिर इसे थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा, चलिए दिखाते हैं कैसे चेंज करोगे। देखिए माइनस कोसेक 330 डिग्री है, तो क्या आपको 330 डिग्री का मान याद है, नहीं याद है, तो इसे आप लोग कोसेक 270 डिग्री प्लस थीटा के रूप में चेंज करिए, ठीक है, या फिर 360 माइनस थीटा प्लस थीटा के रूप में चेंज करिए। स्टूडेंट जो फॉर्मूला है, फॉर्मूला का वीडियो लेक्चर हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहां से आप लोग सारे फॉर्मूले सीख लेना, ठीक है। अब इसे कुछ इस रूप में लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते भाई, इसे 270 डिग्री प्लस में 60 डिग्री ऐसा तो लिख ही सकते हैं। और एक फॉर्मूला हमारा होता है, फॉर्मूला देखिए क्या होता है, कोसेक 270 डिग्री प्लस 60 डिग्री, कोसेक 270 प्लस थीटा, ये हमारा किसके बराबर होता है, सेक थीटा, ठीक है। अब ये निगेटिव होगा पॉजिटिव, इसके लिए आप ऐसे चतुर्थांश बना लीजिए। 270 हमारा कहाँ पर आएगा, देखिए यहाँ पर 90 होता है, यहाँ पर 180, यहाँ पर 270। 270 में 60 जोड़ रहे हो, यानी कि आप चतुर्थ चतुर्थांश में पहुंचोगे। और जो हमारा चतुर्थ चतुर्थांश होता है इसमें हमारा कॉस और सेक धनात्मक होता है, ठीक है। तो जो कोसेक है तो ये क्या हो जाएगा हमारा ऋणात्मक, माइनस सेक सिक्सटी डिग्री, ठीक है। तो इसको लिखिए माइनस, इसके स्थान पर माइनस सेक साठ डिग्री आ जाएगा, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस सेक साठ डिग्री। और स्टूडेंट सेक साठ डिग्री का मान क्या होता है आप बताइए। देखिए सेक साठ डिग्री का जो मान होता है हमारा वो दो होता है, तो यहाँ पर आप दो लिख दीजिए, यही हमारा आंसर हो गया। ऐसे आपको सोचने हैं, आपको कुछ फॉर्मूले याद होने चाहिए, जैसे 90 माइनस थीटा वाले सभी, 90 प्लस थीटा वाले, 270 माइनस थीटा वाले, 270 प्लस थीटा वाले, 360 माइनस थीटा वाले, 360 प्लस थीटा वाले, ठीक है। तो इस सारे फॉर्मूले स्टूडेंट्स आपको याद होंगे तो आप लोग प्रश्नों को बेहतरीन ढंग से कर पाएंगे। चलिए अब हम लोग इस वाले तरीके से बता दें, सब बातें वही होंगी, देख लीजिए कैसे। अगर आप चार बार लेकर के जाओगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, चार आ जाएगा। और आपके पास यहाँ पर देखिए ए प्लस होता है माइनस, शेषफल ऋणात्मक नहीं होता है, लेकिन यहाँ पर आपको समझना है, ठीक है। तो जीरो में से जीरो घटाओगे जीरो, चार में से एक गया तीन। अब आपके पास शेषफल कितना बता, थर्टी डिग्री, और चार गुणे तीन सौ साठ करो आपके पास चौदह सौ चालीस आ रहा है। चौदह सौ चालीस में से आप चौदह सौ दस घटा रहे हो, जबकि ऋणात्मक में से ये घटा रहे हो, तो यहाँ पर आपको जो चिन्ह मिलेगा वो क्या मिलेगा, ऋणात्मक। समझ गए। अब देखिए, देखिए ये हो गया, इसको मल्टीप्लाई करोगे चौदह सौ चालीस, चौदह सौ चालीस में से आप जब तीस डिग्री घटा दोगे तो आपको चौदह सौ दस डिग्री मिल जाएगा। तो जो बात यहाँ पर लिखी गई वो यही है। अब कोसेक फॉर्मूला देख लीजिए, कोसेक एन गुणे में टू पाई माइनस थीटा, ठीक है, ऐसे ही है। तो इसको कुछ आप इस तरीके से समझ लीजिए, प्लस और ये हमारा माइनस थीटा है। कोसेक एन गुणे टू पाई प्लस थीटा बराबर किसके हो जाएगा, कोसेक थीटा के, कोसेक थीटा, और थीटा के स्थान पर क्या है? माइनस, तो कोसेक माइनस थीटा हो जाएगा, और कोसेक माइनस थीटा हमारा बराबर होता है माइनस कोसेक थीटा के। समझ गए? तो यहाँ पर माइनस एक है ही, जब इतना सॉल्व करेंगे हमारे पास माइनस कोसेक थर्टी डिग्री आएगा, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, यहाँ पर हो जाएगा कोसेक थर्टी डिग्री। और कोसेक थर्टी डिग्री का मान क्या होता है? हमारा जो साइन थर्टी डिग्री होता है वन अपॉइंट टू होता है, कोसेक थर्टी डिग्री कितना हो जाएगा? टू। यही हमारा आंसर हो गया। तो ऐसे भी आप सोच सकते हैं। तो स्टूडेंट आप लोग अलग अलग तरीके से हल कर सकते हैं। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है। तो स्टूडेंट अगला क्वेश्चन आप लोग ध्यान से देखिए, आठवां नंबर। आठवें नंबर में हमें दिया गया टेन उन्नीस पाई बटे में तीन। अब स्टूडेंट हमें इस तरीके से दिया गया है, हमें इसे कुछ इस तरीके से चेंज करना पड़ेगा। देखिए two n pi plus theta के रूप में हमें इसे चेंज करना है, तो आप चेंज करिए। तो स्टूडेंट आप इसको लिखे, देखिए क्या लिख सकते हैं, टेन, ठीक है, उन्नीस बटे तीन को आप क्या लिख सकते हो, तीन छक्के अठारह, एक उन्नीस बटे में तीन, ठीक है, तीन छक्के अठारह, एक उन्नीस बटे में तीन हो गया, यहाँ पर पाई। अब आप इसे कैसे लिखोगे, टेन, अब ये जो सिक्स सही वन अपॉन थ्री है, इसको क्या लिख सकते हैं, six plus one upon three, यहाँ पर पाई। टेन मल्टीप्लाई करिए पाई से, छः पाई प्लस पाई बटे में तीन, ऐसा लिख सकते हैं। देखिए अब आपने इसे इस रूप में चेंज कर लिया, देखिए two n pi plus theta, इसे थोड़ा सा और देखिए टेन टू पाई, तो यहाँ पर दो पाई लिख दीजिए, एन के लिए देखिए क्या आ जाएगा तीन, तीन दूनी छह पाई हो गया ना, प्लस पाई अपॉन में थ्री, तो इस रूप में आपका चेंज हो गया है। Tan two n pi plus theta हमारा बराबर होता है टेन थीटा के, समझ गए, टेन थीटा, और थीटा के स्थान पर क्या है पाई बाई थ्री, और स्टूडेंट जो हमारा पाई होता है वो बराबर होता है 180 डिग्री के, तो यहां से टेन 180 डिग्री बटे में तीन हो गया, कितना आ गया टेन 180 डिग्री बटे में तीन, तीन से काट दीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं क्या लिख सकते हैं इसे, टेन टेन तीन छक्के अट्ठारह, टेन साठ डिग्री। और स्टूडेंट जो टेन साठ डिग्री होता है उसका मान क्या होता है, अंडर रूट थ्री। ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। तो बस ऐसे ही सॉल्व करना आपको। चलिए अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं अगले नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। आप अब नौवें नंबर को ध्यान से देखिए, इसमें क्या दिया गया है, साइन इलेवन पाई अपॉन में थ्री। देखिए ध्यान से, साइन माइनस थीटा क्या हो जाएगा, माइनस साइन थीटा। केवल इस केस में कॉस और सेक धनात्मक होता है, बाकी सारी चीजें ऋणात्मक। तो माइनस साइन इलेवन पाई अपॉन में थ्री हमारे पास ए आ गया। चलिए आगे देखिए, minus sine eleven upon three को आप क्या लिख सकते हो, देखिए तीन त्रिक कितना होता है, नौ, दो ग्यारह बटे में तीन, तीन त्रिक का नौ, दो ग्यारह बटे में तीन पाई, ऐसा लिख सकते हैं ना। और इसको देखिए क्या लिख पाओगे, minus sine three plus two upon में थ्री पाई माइनस साइन तीन पाई प्लस दो पाई बटे में तीन, ऐसा लिख सकते हो आप। आगे ध्यान से देखिए, अभी अभी हमने कहा था कि देखिए ये हमारा किस रूप में चेंज हो गया है, two n pi plus theta के रूप में। समझ गए स्टूडेंट्स? देखिए किस रूप में चेंज हुआ है, ये कुछ थोड़ा अलग तरीके से चेंज हुआ है। देखिए टू एन, तो देखिए किस रूप में चेंज हुआ है स्टूडेंट, ये two n plus one pi plus में थीटा, कुछ इस तरीके से हमारे पास चेंज हुआ है। अब आप लोग ध्यान से देखिए, साइन अगर हम एन बराबर वन ले लें तो दो गुणे वन दो हो गया, दो प्लस एक तीन हो गया, पाई प्लस थीटा कुछ इस रूप में चेंज हुआ है। अब आप लोग ध्यान से देखिए, sine three pi plus theta हमारा क्या होगा, आप लोग ध्यान से देखिए, इतना जब हम घूमते हैं तो हमारा दो पाई होता है, समझ गए। यहां से अगर हमने घूमना स्टार्ट किया, देखिए चिन्ह कैसे डिसाइड करोगे क्या आएगा, आपको ये सोचना पड़ेगा ना। तो आप देखिए क्या आएगा, आपने यहां से यहां ऐसे घूमा, एक चक्कर पूरा हो गया आपका, फिर दो पाई आप घूम चुके हैं, अब फिर आप यहीं पर पहुँच चुके हैं, फिर आपने एक चक्कर ऐसे घूमा तो ये हमारा एक पाई हो गया, ठीक है, कितना हो गया एक पाई प्लस थीटा। तो आप किस चतुर्थांश में पहुँच रहे हो, ये ध्यान से देखिए किस चतुर्थांश में आप पहुँच रहे हो, आप पहुँच रहे हो थर्ड चतुर्थांश में, ठीक है। तो थर्ड में हमारा क्या होता है, यहाँ पर ए होता है, यहाँ पर यस, यहाँ पर टी। तो इस वाले चतुर्थांश में टेन कॉट धनात्मक होता है, बाकी सारा ऋणात्मक होता है। तो आप देखिए यहाँ से यहाँ घूमे दो पाई, फिर यहाँ से यहाँ घूमे एक पाई, तीन पाई हो गया। आप तीसरे चतुर्थांश में पहुँच रहे हो, किसमें, 180 प्लस थीटा वाले में, इसमें पहुँच रहे हो। तो इसमें हमारा टेन और कॉट धनात्मक, बाकी सारा ऋणात्मक, तो हमें क्या मिलेगा, माइनस साइन, ठीक है, थीटा। यही बात आपको समझानी थी। तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, देखिए माइनस साइन है ही, और हमें क्या मिलेगा, minus sine two pi by three, ये हमें मिलेगा। देखिए लिखिए माइनस माइनस हो जाएगा प्लस साइन, टू पाई का मान होता है 360 डिग्री और थ्री, आगे हल कीजिए, साइन लिखिए, तीन, तीन से तीन सौ साठ को काटोगे तो 120 डिग्री आ जाएगा, ठीक है। साइन 120 डिग्री का मान क्या होगा, देखिए साइन 90 डिग्री प्लस थीटा और हमारा किसके बराबर होता है, कॉस थीटा के। फॉर्मूला देखिए कॉस थीटा के, sine 90 degree plus theta, तो साइन 90 डिग्री प्लस थीटा हमारा दूसरे चतुर्थांश में आएगा, और दूसरे चतुर्थांश में हमारा साइन कोसेक धनात्मक होता है, तो साइन धनात्मक होता है, कोसेक धनात्मक होता है, तो ये हमारा इसलिए धनात्मक आ गया। अब कॉस थीटा, थीटा के स्थान पर देखिए इसको क्या लिख सकते हैं, 120 डिग्री को साइन 90 डिग्री प्लस में 30 डिग्री, तो यहाँ पर थीटा का मान क्या हो जाएगा 30, तो कॉस 30 डिग्री, और स्टूडेंट कॉस 30 डिग्री का मान क्या होता है आप बता दीजिए, अंडर रूट थ्री अपॉन में टू। यहाँ पर अब आप ध्यान से देखिए क्या आ जाएगा, चलिए यहाँ पर एक, अब आप लोग ध्यान से देखिए स्टूडेंट, इसके बाद हमने यहाँ पर सॉल्व किया, देख लीजिए, ठीक है। तो ये फॉर्मूला हो गया, यहाँ से आपको उतार लेना, यही हमारा आंसर हो गया।
इस तरीके से जो हमारा नवा नंबर था स्टूडेंट्स हमने इसको सॉल्व कर लिया है। चलिए अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगले नंबर का सोल्यूशन क्या होगा। चलिए स्टूडेंट हम लोग दसवें नंबर को सॉल्व करते हैं। देखिए इसमें क्या दिया गया है, इसमें हमें दिया गया है कॉट माइनस पंद्रह पाई बटे में चार, और जो कॉट माइनस थीटा होता है वो हमारा बराबर होता है माइनस कॉट थीटा के। समझ गए स्टूडेंट? तो यहाँ पर लिखिए माइनस कॉट पंद्रह पाई बटे में चार, इस तरीके से लिख सकते हैं। अब आगे ध्यान से देखिए माइनस कॉट, देखिए पंद्रह बटे चार को आप पाई को आप कैसे लिख सकते हो? देखिए चार चौके सोलह होता है, सोलह में से अगर हम एक घटा दें तो क्या हो जाएगा पंद्रह, तो चार चौके सोलह यानी कि चार pi minus pi by three, pi by four, चार चौके सोलह पाई, सोलह पाई में से आपने एक पाई घटा दिया, आपके पास आ गया पंद्रह पाई बटे में चार। बात तो वही है। ऐसे स्टूडेंट्स आप लोग इस नवे नंबर को भी सॉल्व कर सकते थे, ठीक है। तो आप लोग ट्राई करना। अब आप लोग ध्यान से देखिए, माइनस कॉट किस रूप का हो गया है, two n pi plus theta के रूप का हो गया है, और cot two n pi plus theta हमारा बराबर किसके होता है आप बताइए, कॉट थीटा के, ठीक है, कॉट थीटा के बराबर हो जाएगा, और थीटा के स्थान पर माइनस है, थीटा है तो माइनस थीटा लिख दीजिए। तो यहां पर क्या हो जाएगा, cot minus pi by four, और आपको पता है cot minus theta minus cot theta के बराबर होता है, तो यहां पर माइनस है, माइनस बाहर चला जाएगा, प्लस हो जाएगा कॉट पाई अपॉन फोर। अब देखिए पाई अपॉन फोर का मतलब क्या होगा, देखिए पाई का मान होता है 180 डिग्री, तो 180 बटे में चार करिए, चार चौके सोलह, दो अट्ठारह होगा बीस, चार पच्चीस बीस, तो हमारे पास क्या आ गया कॉट 45 डिग्री, और कॉट 45 डिग्री का मान क्या होता है वन। यही हमारा आंसर हो गया। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से प्रश्न संख्या छह से लेकर के दस तक को हमने सॉल्व कर लिया है। चलिए आप लोग पढ़ते रहिए, अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए स्टूडेंट्स आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.